नमस्कार, आपका हमारी चैनल पर स्वागत है, आज हम आपको एक नई तरह की बनाई बताएंगे, इसे बच्चों के में, बड़ों के में, किसी के भी, किसी भी पैटर्न पर आप इसको डाल सकते हैं, इसके लिए मैंने इसमें 34 फंदे डाले हैं, और दो सलाईया मैंने सीधी उल्टी बुन के कंप्लेट की हैं, आप हम इसको पहले इस तरह से बुनेंगे, देखिए, सभी फंदे हमको इस सलाई में सीधे-सीधे बुन करके कंप्लेट करने हैं, यह सलाई हम पूरी सीधी-सीधी बुन करके कंप्लेट करेंगे, इस तरह से, देखिए, सीधी सलाई हमन उल्टे बुनने, ये पूरी सलाई हम उल्टी बुनकर के कम्प्लीट करते हैं, उल्टी सलाई बुनकर के कम्प्लीट कर ली, तो दो रो हमारी कम्प्लीट हो गई, थाइड रो है हमारी, ये पहला फंदा हमने उतार लिया, और सभी फंदे हमको सीधे बुनने हैं, ये पूरी स कि एक फंदा हम यह उतार लेंगे और यहां से उनको हम करेंगे पीछे यह उनको पीछे कर लिया और यह दो फंदे के बीच से हमको निकालना है यहां से यहां से हम निकाल लेंगे और एक फंदा इस तरह से हमने पुन लिया उनको आंगे करेंगे दो फंदे उल्टे बुनने ह और यह फंदा जो हमने नीचे निकाला था उसके, इसको हमें इसके दोनों फंदों के उपर से निकाल देना है, अब हम उनको आंगे करेंगे, और दो फंदे हमको उल्टे बुनने हैं, यह देखिए, दो फंदे हमने उल्टे बुने, उनको पीछे किया, और यह फंदा जो हमन बीच से निकाला था इसके उपर से दोनों फंदों के बीच से निकाल लेना है उनको फिर ये दो फंदे के बीच से हम निकाल लेंगे हर दो फंदे के दो उल्टे फंदे हैं इनके बीच से हमको निकालना है इस तरह से उनको आंगे कर लेंगे और दो फंदे हम उल्टे बुने यह देखिए, यह दो फंदे हमने उल्टे बुने, उनको पीछे किया, जो फंदा हमने निकाला था, उसको इसकी उपर से हम दो फंदों की बीच से इस तरह से उतार देंगे, उनको हमें आंगे करना है, उनको पीछे ही रखेंगे, और यह दो फंदे के बीच से निकालेंगे, यह देखिए, यह दो फंदों के बीच से निकाला, उनको आंगे किया, और यह दो फंदे हमने उल्टे बुने, उनको पीछे कर लिया, यह फंदा हमारा इस तरह से कर लिया, फिर हमें यह दो फंदों के बीच से निकालना है, यह देखिए, इस तरह से, उनको हम आंगे करेंग क्लिए और दो फंदे ने यहारे उल्टे बुन गये। cardiovascular कि उनको पीछे किया और यह ज्थ बीच से निकाला था इसको हमें यह धेखी इस तरह से उतार लिया। इसी तरह से वम पूरी शलाई complete कर लेए। यह यह हमने पूरी सलाई कम्प्लेट कर ली अब हम सीधी सलाई पर हैं और इसको हमें पहला पंदा हमने उतार लिया और सभी पंदे हम सीधे बुनकर के कम्प्लेट करेंगे यह देखें पहला पंदा सीधा बुना यह सभी पंदे जितने भी हमारे हैं इनको हमें सीधा सीधा बु सभी फंदे हमको उल्टे उल्टे बुन करके complete करने हैं देखिए अब हम सीधी सलाई पर आ गये सीधी सलाई पर हमको सभी फंदे सीधे सीधे बुन करके complete करेंगे यहना हमारी ये बुनाई पड़ती है, तो पहला फंदा हम उतार लेंगे, उनको पीछे करेंगे, और ये दो फंदे उल्टे हैं, इन दोनों फंदों के 20 से हमको बुनाई बुननी है, तो ये फंदा हमने 2 के 20 से एक फंदा ये निकाल लिया, ये देखिए इस तरह से, और उनको आंगे करे और ये दो फंदे हमारे उल्टे हैं, उनको हमें उल्टा बुन लेना है, उनको पीछे करेंगे, और ये फंदा जो हमने नीचे से निकाला था, इसको इसकी दो फंदे के यहां से निकाल लेंगे इसको, और हमें फिर ये दो फंदे, हर दो के बाद हमको ये बुनाई डालनी यहां से फिर हमने किया यहां से उनको निकाल लिया इस तरह से उनको आंगे करेंगे और यह दो फंदे हमको उल्टे बुनने हैं यह देखे दो फंदे हमने उल्टे बुने उनको पीछे किया यह फंदा जो हमने बीच से निकाला था इसको इसके उपर से निकाल देना इन दो फंदों के और ये फिर हमें ये दो हमारी जो उल्टे हैं इनी के बीच से हम हर दो फंदे के उल्टे के बीच से हमको इस तरह से निकालना है और उनको आंगे करके ये दो फंदे हमको उल्टे बुनने हैं इस तरह से ये देखिए हमने उल्टे बुने उनको पीछे किया और ये फंदा जो हमने बीच से निकाला था इसकी उपर चढ़ाएंगे इसी तरह से हम पूरी सलाई कम्प्लेट करेंगे और बुनाई हमारी यहीं पर इसी तरह से कम्प्लेट होती जाएगी यह देखिए हमारा यह पुनाई बन करके तयार हो गई है कितनी मैंने इसको आपको स्टैप बाई स्टैप बताया है बहुत ही सुंदर और एक सलाई की बुनाई है आप भी वश जा लिए अगर आपको मारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करिए शेयर करिए औ अगले वीडियो में नमस्कार